हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप लोग यहां पे अपने फ़ोन पर Default Home Screen Launcher यहां पे सेट करना चाहते हैं तो आप लोग यहां पे कैसे सेट करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों, आप लोगों ने अपने फ़ोन पे अगर लॉन्चर को यहाँ पे चेंज किया था, कोई भी एप्लीकेशन डाउन के अपने डाउनलोड करके अपने फ़ोन में लॉन्चर को यहाँ पे अगर आप लोगों ने चेंज किया था और अब आप लोग यहाँ पे पहले जैसा लॉन्चर यहाँ पे लाना चाहते हैं, जैसा पहले आपके फ़ोन में था वही लॉन्चर आप लोग यहाँ पे अपने फ़ोन पर दोबारा से लाना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपको कैसे लाना है पूरा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, आप लोग यहाँ पे इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको यहाँ पे लॉन्चर को वापस लाना है। तो यहाँ पे आप लोगों को सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को इस तरीके से दिखाई देगा। तो यहाँ पे आपको एप्लीकेशन का ऑप्शन आता है, आप लोगों को यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे मैनेज ऐप का ऑप्शन आता है, आप लोगों को यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आप लोगों को ऊपर की ओर थ्री डॉट दिखता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे डिफ़ॉल्ट ऐप का ऑप्शन आता है, तो आप लोगों को यहाँ पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को फर्स्ट में लॉन्चर का ऑप्शन आ जाता है, तो आपको यहाँ पे लॉन्चर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आप लोगों ने जो भी लॉन्चर यहाँ पे अपने फ़ोन में डाउनलोड किया रहेगा वो यहाँ पे आपको दिखाई देता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और उसके साथ साथ यहाँ पे आपको सिस्टम लॉन्चर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आपके फ़ोन में अगर आपने ये वाला सेलेक्ट किया रहेगा तो आपको उसको क्लिक करके इस वाले में सेलेक्ट कर देना है, यानी कि आपको यहाँ पे सिस्टम लॉन्चर पे सेलेक्ट करना है, ताकि दोस्तों आपके फ़ोन में जो लॉन्चर पहले था वैसे ही हो जाएगा। ओके, तो आप लोग यहाँ पे सिस्टम लॉन्चर पे क्लिक करिए, फिर आपके फ़ोन में पहले जैसा लॉन्चर यहाँ पे सेट हो जाएगा और यहाँ पे आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा।